तो सारा फाइनल सेटअप करने के बाद हम यहाँ पे फाइनली कोड अब अपन लिख सकते हैं। तो कोड लिखने से पहले सबसे पहले मैं HTML के कुछ बेसिक और कुछ इंपॉर्टेंट नॉलेज दे देता हूँ कि जैसे कि important knowledge as as the tag name and the element, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, हम HTML लिखना कहाँ से शुरू करते हैं। तो सिंपल सी बात है, अगर अ, सब कुछ आपने सेट कर लिया तो सिंपल एक्सक्लेमेटरी मार्क आप यहाँ पे जस्ट क्लिक करिए, सिर्फ प्लस वन, तो अ, ये चीज़ आपके पास आ जाएगी। जैसे कि इमेट, मैंने आपको बताया था ना इमेट, इमेट की सेटिंग, तो ये इमेट, इमेट एब्रीविएशन, एब्रीविएशन आ जाएगा। यहाँ पे जस्ट एंटर करना है और यहाँ पे आपका पूरा HTML का structure यहाँ पे आ जाएगा। ओके, तो ये सारा, ये शॉर्ट, शॉर्टकट है, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, नो इशू, लेकिन ये शॉर्टकट है लिखने का। तो ओके, तो हम लाइन बाय लाइन समझेंगे कि इसका, इस HTML structure का मीनिंग क्या है। इसको लाइन बाय लाइन हर एक लाइन का मतलब समझेंगे। ओके, तो सबसे पहला लाइन हमारे पास है DOCTYPE HTML। अब DOCTYPE HTML क्या होता है? DOCTYPE HTML actual में वर्जन बताता है। जैसे कि HTML के भी बहुत सारे वर्जन होते हैं ना, जैसे कि आप एंड्रॉयड फ़ोन चलाते हो तो एंड्रॉयड फ़ोन के भी बहुत सारे वर्जन होते हैं, जैसे कि एंड्रॉयड 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब एंड्रॉयड 8.1, फिर आया एंड्रॉयड 10, अब करंटली एंड्रॉयड 10 चल रहा है। तो सिंपली HTML language के भी कई सारे वर्जन हैं। तो वर्जन इन द सेंस आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे फर्स्ट जो वर्जन था, यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हो HTML का जो फर्स्ट वर्जन था वो 1993 में रिलीज़ हुआ था। उसके बाद सेकेंड वर्जन जो आया वो 1995 में रिलीज़ हुआ। उसके बाद HTML 3 का जो वर्जन है अप्रॉक्स इसी ईयर में रिलीज़ हुआ। उसके बाद HTML 4.01 का जो वर्जन है वो, वो तब से 1995 से अ, अभी तक चल रहा था। लेकिन अ, अब जो है 2012 में है HTML5 का न्यूएस्ट वर्जन, जिसे हम कहते हैं स्टेबल वर्जन कहते हैं। HTML5 का स्टेबल, HTML का स्टेबल वर्जन जो है 2012 में रिलीज़ हुआ और वो अब तक चल रहा है। ओके, तो ये वर्जन है। तो वर्जन बताने के लिए ये DOCTYPE जो है ये बता रहा है कि ये HTML5 का, अ, HTML5 का वर्जन है, ये हम जो यूज़ कर रहे हैं ये HTML5 use कर रहे हैं। ओके, वैसे भी तो टाइटल में आपने पढ़ा ही होगा कि HTML5 and CSS 3, right? तो ओके, तो, अ, ये DOCTYPE HTML क्या है, हमारा ये वर्जन बता रहा है कि ये कौन सा वर्जन है। Okay, DOCTYPE is telling that this is HTML5 version. ज़्यादा अंग्रेजी नहीं आती, जितनी आती है वो गल देता हूँ। ओके, दूसरा हमारे पास टैग नेम है HTML। ओके, एक चीज़, अ, नोटिस करना, मैं बार-बार कह रहा हूँ टैग नेम, उसको मैं लास्ट में अभी कवर कर रहा हूँ, पहले मैं सारी चीज़ों को बता देता हूँ। तो दूसरा हमारे पास टैग नेम है यहाँ पे HTML। तो HTML एक्चुअल में एक root element है। root element नहीं समझ में आया, ओके इट्स ओके।
एक इंसान है, आप हो, आपका सबसे मेन पार्ट क्या है? आपका हेड है। हेड यानी आपका हेड जो है एक root element है, वो सबको कंट्रोल कर रहा है। आपके हेड के अंदर सारी चीज़ें आती है, राइट? आपके माइंड के अंदर सारी चीज़ें आती हैं। तो आपका माइंड यानी आपका हेड जो हो गया root element हो गया। ओके, तो HTML को सबसे पहले समझ लो कि ये सब सबका बाप है, जो ऊपर सबसे ऊपर रहता है, हेड एलिमेंट रहता है, जो मतलब सबको कंटेन रख कंटेन करता है, बॉडी सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है, लंग्स वगैरह, हार्ट वगैरह सबको कंट्रोल करता है, उसे क्या कहते हैं हम? root element कहते हैं। ओके, थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ इसको, उसे कहते हैं root element. तो HTML सिंपल सी बात है root element, और जो ये लैंग्वेज लिखी है इसको लिखना ना लिखना ना के बराबर है, तो इसको मैं हटा देता हूँ। ओके, तो ये चीज़ जो हो गई हमारे पास जो है ये root element हो गई। अब root element के अंदर सॉरी अब उसके बाद root element के बाद आती है हमारे पास हेड टैग। हेड टैग हमारे हमारा माइंड कहाँ है? हमारे हेड में है, राइट। तो HTML जो root element हो गया है वो हमारा माइंड हो गया, और माइंड माइंड हमारा कहाँ पे है? हेड में है। तो यहाँ पे उल्टा है, हमारा जो हेड है वो माइंड के अंदर है, राइट। तो ठीक है, तो root element के अंदर जो हमारा है हेड आ रहा है, हेड टैग आएगा। ये टैग बार बार मैं बता रहा हूँ, ये हेड टैग है, ये हेड टैग है, ये root element टैग है। ओके, तो ये HTML टैग, ये हेड टैग। अब हेड टैग के अंदर जो चीज़ें होती हैं जो हमें अपने ब्राउज़र पे अपीयर नहीं करानी है, उसको हम उसको हम कहते हैं हेड, वो हमारे हेड टैग में आता है। फॉर एग्जांपल जैसे मैं इसको भी रन करता हूँ, ठीक है, मैं लाइव सर्वर के हिसाब से इसको रन करता हूँ। अब यहाँ पे आप देखो कुछ भी हमारे पास नहीं आया, हमारे Web page पे कुछ भी नहीं आया, बल्कि हमने इतना सारा कुछ लिखा है। ओके, दैट्स स्ट्रेंज रहा। तो ये मेटा मेटा एलिमेंट है, तो मेटा एलिमेंट जो होती है हमारे Web page पे शो नहीं होती हैं हमारा। अब फिर ये ये सारी चीज़ें हम बाद में बात करेंगे, इस मेटा एलिमेंट के अबाउट पे बा, बाद में बात करेंगे। अभी हम बात करेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ओके, तो हमारे पास नेक्स्ट चीज़ आती है जो है वो टाइटल। अब हम अपने Web page को एक टाइटल देते हैं। ओके, तो जिसमें मैं अपने Web page को एक टाइटल दे देता हूँ, my first web page. Okay, मैंने अपने Web page को ये टाइटल दे दिया। अब मैं यहाँ पे इसको सेव कर लेता हूँ। ओके, अब मैं जब इसको ओपन करूँगा, यहाँ पे देखो मेरा जो टाइटल है यहाँ पे चेंज हो गया। यहाँ पे देखो आप my first web page, right. तो ये हमारा होता है टाइटल, जो हमारे Web page के टाइटल को बताता है। जब भी हम किसी वेबसाइट, जैसे यहाँ पे देखो हमने यहाँ वेबसाइट पे विजिट किया, ऊपर लिखा हुआ है HTML history, तो इसकी टाइटल क्या है यहाँ पे HTML history. तो ये टाइटल होता है। टाइटल का काम क्या होता है कि ये ऊपर नेम जो होता है ना एक टाइटल के रूप में आ जाता है। जैसे कि यहाँ पे मैंने यहाँ पे लगाया माय फर्स्ट Web page, तो ये माय फर्स्ट Web page हमारा टाइटल आ गया। ओके, तो चलो अभी आगे देखते हैं। <clears throat> तो यहाँ पे जो हेड है हेड क्या कंटेन करता है, जो हमारे Web pages पे शो नहीं होना होता है, अपीयर नहीं कराना होता है। जैसे यहाँ पे कुछ भी लिखे हम, अगर यहाँ पे, यहाँ पे हम कुछ भी हेड, हेड एलिमेंट के अंदर लिखें, हेड एलिमेंट मतलब ये हेड का ओपन पार्ट है और ये हेड का क्लोज्ड पार्ट है, इसके बीच में हम कुछ भी लिखेंगे तो वो हमारे Web pages पे शो नहीं होगा। ओके, उसके बाद आती है हमारे पास body element. Body element के अंदर हम जो कुछ भी लिखेंगे वो हमारे Web pages पे ऑब्वियसली शो होगा, अपीयर होगा, राइट। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ बिना किसी टैग या एलिमेंट का कुछ भी लिखता हूँ, यहाँ पे मैं इसको सेव करता हूँ, तो जैसे हम अपने उस पे Web pages पे जाएंगे, यहाँ पे देखो यहाँ पे अपीयर हो रहा है जो हमने लिखा है। तो हमारा जो कोड होगा, जो भी कोडिंग होगी वो हमारी बॉडी से स्टार्ट होगी, ठीक है। जो हमें अपीयर कराना होगा, जो हमें शो कराना होगा अपने Web pages पे, वो हमारे बॉडी में स्टार्ट होगी, ठीक है। यहाँ पे फिर इसको मैं यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे बॉडी का जो स्टार्टिंग टैग है और उसके बाद ये बॉडी का क्लोज टैग है। ओके, उसके बाद फिर इन ये सब जो हैं, ये हेड, ओके, ये जो हेड है, ओके, ये हेड, बॉडी, ये सारी चीज़ें किसके अंदर आ रही हैं, हमारे root element के अंदर आ रही हैं। root element क्या है यहाँ पे, HTML। Root element का मतलब क्या हो गया, जो सबसे ऊपर होता है, जो सबका हेड होता है, उसे क्या कहते हैं, root element कहते हैं, ठीक है। एक बार फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं। DOCTYPE HTML क्या होता है, वर्जन बताता है, जैसे कि HTML one, HTML two, HTML three, HTML four। अब जो चल रहा है HTML5, ये तो ये बता रहा है कि ये जो वर्जन है HTML5 का वर्जन है। html tag क्या होता है, एक root element होते हैं। उसके बाद आता है हेड टैग आता है। हेड टैग के अंदर जो कुछ भी हम रखेंगे वो हमारे Web pages पे शो नहीं होगा। उसके बाद आता है हमारे पास body element. Body element में हम अपना कोड लिखेंगे जो हमें अपने Web pages पे अपीयर कराना होगा, दिखाना होगा। ओके, अब मैं बार-बार कह रहा था टैग क्या है, बार-बार टैग नेम बता रहा था टैग क्या है। तो कोई भी टैग होता है ना, तो वो टैग जो होता है, जैसे कोई भी टैग हुआ, टैग नेम, ओके, कोई भी टैग हुआ, वो टैग एक कोड ब्रैकेट में स्टार्ट होगा। उसके बाद जब वो टैग को हमें क्लोज करना है तो हमारे पास ये फॉरवर्ड स्लैश, कोड ब्रैकेट में फॉरवर्ड स्लैश, उसके बाद टैग न, टैग का नेम दे देंगे। ओके, तो इस तरह से हमारा tag, tag name, tag, tag name work करता है। फॉर एग्जांपल हमें HTML tag बनाना, ओके, तो हमने यहाँ पे लिखा HTML, HTML code, code bracket लगाया और यहाँ पे आप देखो ऑटोमेटिक HTML का open tag and HTML का क्लोज टैग बन गया। तो this was the basic structure of the HTML, this was the, और you can say this is the introduction of the HTML.